Hello and welcome. देखिए, JKP CONSTABLE TELECOMMUNICATION में जो TECHNICAL SYLLABUS है उस पूरे सिलेबस को एप्लीकेशन पे विद इन 20 टू 25 डेज कवर कर दिया जाएगा। आपको फिर से बताऊं, पूरा TECHNICAL SYLLABUS 40 marks TELECOMMUNICATION का आपका एप्लीकेशन पे कवर हो जाएगा विद इन 20 टू 25 डेज। और आज इस वीडियो में हम आपको MCQ की सीरीज जो हमने कल ही स्टार्ट की उसका लेक्चर नंबर 2 देने जा रहे हैं। देखिए, आज जो आपके सामने MCQs आएंगे, क्वेश्चंस आएंगे, ये क्वेश्चंस लेक्चर नंबर 2 के बेस पे क्वेश्चंस आपके सामने बनाए गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कितने क्वेश्चंस को आप कर पा सकते हैं। देखिए, complete JKP CONSTABLE COURSE join करने के लिए आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करिए, या ये जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक के जरिए जाके बैच में ज्वाइन हो सकते हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, हमारे कुछ बच्चों ने पुरानी एप्लीकेशन पे जाके कोर्स लिया हुआ है। देखिए, पुरानी एप्लीकेशन हमारी डिलीट हो चुकी है प्ले स्टोर से, हमें नई एप्लीकेशन बनानी पड़ी और नई एप्लीकेशन पे आप जाके जुड़ जाइए। आपने एक बार कोर्स अगर लिया हुआ है पुरानी एप्लीकेशन पे, तो आप नई एप्लीकेशन पे फिर से कोर्स नहीं लेना है आपको। बस आपको जो ही आप नई एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे, नई एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे जो है वो इसी लोगो के नाम के है, इसी ऐसा ही लोगो आएगा। जो, तो जो नई एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे आप डाउनलोड करेंगे उसके 2-3 आवर के बाद आप ऑटोमेटिकली कोर्स में ज्वाइन करा दिए जाएंगे। आपको फिर से बाई नहीं करना है अगर ऑलरेडी आपने पुरानी एप्लीकेशन पे कोर्स लिया हुआ है, ठीक है, ओके। और नई एप्लीकेशन पे आपको डेली वीडियोस आ रहे हैं और कल आपको टेलीकम्युनिकेशन का शाम को, कल शाम को आपको नेक्स्ट लेक्चर मिलेगा और विद इन 20 टू 25 डेज आपका पूरा टेलीकम्युनिकेशन का पूरा सिलेबस कवर करा दिया जाएगा। तो चलिए लेक्चर नंबर 2 के टॉप क्वेश्चंस कौन-कौन से आपको एग्जाम में आ सकते हैं देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखो, ये मैंने आपको लेक्चर नंबर 2 में पढ़ाया हुआ है, हमारे एप्लीकेशन पे भी वीडियो है, इस यूट्यूब चैनल पे भी वीडियो है। प्लेलिस्ट में जाके आप इस यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं या हमारे एप्लीकेशन पे जाके आपको कंप्लीट कोर्स तो करा करा ही दिया जाएगा। देखिए, मैंने जो आपको लेक्चर नंबर 2 दिया हुआ है, ये सारे क्वेश्चंस आपके उसी लेक्चर के ऊपर बनाए गए हैं। आपको जो एग्जाम में सवाल आएंगे वैसे ही क्वेश्चन यहाँ पे हैं, तो यहाँ पे हमने वही क्वेश्चन लाए जो आपको कल एग्जाम में पूछे जाएंगे। बड़े बेसिक से क्वेश्चंस हैं और ऑलरेडी हमने ये सारा आपको लेक्चर नंबर 2 में पढ़ाया हुआ है। तो जितने भी क्वेश्चंस आप देख रहे हैं ये लेक्चर नंबर 2 के ऊपर बनाए गए क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि जिन भी बच्चों ने लेक्चर नंबर 2 मेरा देखा होगा उनको पता है कि ये क्वेश्चंस बहुत आसान है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
क्वेश्चन इनका क्या, पहला क्वेश्चन क्या है? Which of the following parameters of carrier signal do not change in case of amplitude modulation. सवाल है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन के केस में कैरियर सिग्नल का कौन सा parameter do not change. Amplitude modulation के केस में कैरियर सिग्नल का कौन सा पैरामीटर चेंज नहीं होता है? तो कैरियर सिग्नल के केस में, सॉरी, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन के केस में एम्पलीट्यूड तो चेंज होता है कैरियर सिग्नल का, लेकिन हमको बताना है कौन सा नहीं होता है चेंज। तो फ्रीक्वेंसी और फेज नहीं होता है चेंज कैरियर सिग्नल का एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन के केस में। तो बी एंड सी आएगा दोनों, तो यहां पे ऑप्शन डी आपका सही जवाब है, बोथ बी एंड सी। ठीक है, क्योंकि एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में एम्पलीट्यूड तो चेंज होता है, लेकिन सवाल यहां पे do not change, क्या चेंज नहीं होता। देखिए फ्रीक्वेंसी और फेज कांस्टेंट रहता है, वो चेंज नहीं होता है, तो आंसर आएगा both B and C. Okay, आपका ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? फॉल्स नहीं लिखा है एग्जाम में, अच्छी तरह से देखो, फॉल्स लिखा है कि ट्रू लिखा है। सवाल है ट्रू सही क्या है। पहला, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में, एएम में एम्पलीट्यूड जो है मॉड्यूलेटिंग सिग्नल का वही वेरी, वेरी किया जाता है। देखो मैंने आपको बोला है कैरियर सिग्नल में चेंजेस आते हैं, वेरी, वेरी होते हैं पैरामीटर्स, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल में नहीं होते हैं। तो ये मॉड्यूलेटिंग सिग्नल, अगर यहां पे कैरियर सिग्नल होता तो तब आपका आंसर शायद सही होता। तो मॉड्यूलेटिंग सिग्नल में कोई चेंज नहीं लानी है, कैरियर सिग्नल में चेंज लानी है एज पर मॉड्यूलेटिंग सिग्नल। मैं मॉड्यूलेटिंग सिग्नल को के हिसाब से कैरियर में चेंज लाना है। या तो कैरियर सिग्नल में एम्पलीट्यूड में चेंज आएगा, उसको बोलते हैं एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, या तो फ्रीक्वेंसी में चेंज आएगा, उसको बोलेंगे फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, या तो कैरियर सिग्नल के फेज में चेंज आएगा, उसको बोलेंगे फेज मॉड्यूलेशन। तो amplitude modulation, frequency modulation, frequency modulation या फेज मॉड्यूलेशन। तो आपको याद रखना है कैरियर सिग्नल में जब चेंज आती है, ठीक है। तो पहला गलत है क्योंकि यहां पे लिखा है मॉड्यूलेटिंग सिग्नल, अगर कैरियर सिग्नल होता तो शायद सही होता। चलिए, इन एफएम फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, देखो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में फ्रीक्वेंसी चेंज होता है कैरियर का। यहां पे क्या लिखा है, एम्पलीट्यूड ऑफ कैरियर चेंज होता है, मतलब वेरी होता है, जो कि गलत है। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में फ्रीक्वेंसी चेंज होता है, कैरियर यहां पे ठीक लिखा था लेकिन कैरियर का फ्रीक्वेंसी चेंज होता है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में, तो ये भी गलत है। नेक्स्ट क्या है, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में एम्पलीट्यूड चेंज होता है, वेरी होता है, चेंज होता है कैरियर सिग्नल का, जो कि सही है। मैंने यहां पे बोला ना कैरियर में चेंजेस आती हैं, तो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में एम्पलीट्यूड कैरियर सिग्नल का चेंज होता है। आपका सही आंसर है सी इस क्वेश्चन का। ये मैंने बहुत अच्छी तरह से आपको पढ़ाया हुआ है। वैसे बच्चों, बच्चों ने जिन्होंने मेरा लेक्चर नंबर टू देखा होगा उनको सब ये क्वेश्चंस बहुत आसान लगते होंगे। कुछ बच्चे ये भी सोच रहे होंगे कि आप अक्सर हमारा टाइम वेस्ट कर रहा है, जल्दी जल्दी आगे चलता है, लेकिन चलो मैं फिलहाल हर एक बच्चे को दिमाग में लग, दिमाग में रख के पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नहीं तो ये बहुत आसान है उनके लिए जिन्होंने पढ़ा हुआ है लेक्चर नंबर टू मेरा। और एक क्वेश्चन क्या है, which of the following is the advantage of modulation. Modulation का एडवांटेज क्या है? देखो एंटीना साइज रिड्यूस होता है, हाँ ये एडवांटेज है, मैंने आपको पढ़ाया है। इट रिड्यूसेस इंटरफेरेंस और मिक्सिंग ऑफ सिग्नल्स, ये भी सही है क्योंकि मॉड्यूलेशन से इंटरफेरेंस कम होता है, मिक्सिंग ऑफ सिग्नल्स या इंटरफेरेंस कम होता है। Increases the range of communication, हाँ ये भी सही है, ये सब पढ़ाया हुआ है। तो आंसर आपका इस क्वेश्चन का डी है, all of the above. Next question पे चलते हैं। Which of the, which of the following, यहाँ पे लिखना था फॉलोइंग, चलिए, is not the advantage of modulation. इनमें से कौन सा नहीं है, नॉट लिखा है, द एडवांटेज ऑफ मॉड्यूलेशन। देखो एमसीक्यूज का यही फायदा है, जो चीज़ें आपने पढ़ी है उनको कैसे अप्लाई करना है और एग्जाम में कैसे सही आंसर देना है, ये एक तरह का ट्रेनिंग सेशन है। जो चीज़ें पढ़ी है उनको कैसे अप्लाई करके सही आंसर करना है, तो यहाँ पे नॉट पे नज़र मारना पड़ेगा आपको, ये ट्रेनिंग आपको लेनी पड़ेगी MCQ SERIES में। नॉट लिखा है तो पहला हमें बोलना है कौन सा नहीं है एडवांटेज मॉड्यूलेशन का। It makes wireless communication possible, ये तो एडवांटेज है लेकिन ये आंसर नहीं आएगा, हमें बोलना है not. It allows the multiplexing of signals, ये भी मैंने आपको पढ़ाया, ये भी एडवांटेज है लेकिन हमें बोलना है कौन नहीं एडवांटेज, तो ये भी नहीं आएगा। इट इंक्रीजेस इंटरफेरेंस और मिक्सिंग ऑफ सिग्नल्स, ये नहीं है एडवांटेज, आप कह सकते हो ये आपका सही आंसर है सी, क्योंकि ये एडवांटेज नहीं है मॉड्यूलेशन का, ये तो, ये तो लिखा है इट इंक्रीजेस, अगर यहां पे डिक्रीजेस होता इंटरफेरेंस ऑफ और मिक्सिंग ऑफ सिग्नल्स तब वो सही होता। तो ये जो सी ऑप्शन है ये नहीं है मॉड्यूलेशन का एडवांटेज, ये तो ये तो हाँ मॉड्यूलेशन का एडवांटेज होता अगर ये होता ऐसे, इट डिक्रीजेस इंटरफेरेंस और मिक्सिंग ऑफ सिग्नल्स, जैसे ये इट, uh, रिड्यूसेस या डिक्रीजेस इंटरफेरेंस और मिक्सिंग ऑफ सिग्नल्स, ये तो एडवांटेज है, लेकिन यहाँ पे रिड्यूसेस या डिक्रीजेस नहीं है, यहाँ पे इंक्रीजेस लिखा है, तो ये गलत है ना। तो आपका यही सही आंसर है क्योंकि आपको बताना ही है कि कौन सा नहीं है मॉड्यूलेशन, तो आंसर सी आएगा यहाँ पे। ओके चलिए, which of the following is not the type of pulse modulation, कौन सा नहीं है पल्स मॉड्यूलेशन का टाइप। देखिए मैंने आपको पढ़ाया हुआ है पल्स मॉड्यूलेशन के टाइप्स, ठीक है ना। पल्स मॉड्यूलेशन में मैंने आपको बोला पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन होता है, पल्स, uh, विड्थ मॉड्यूलेशन होता है, पल्स पोजीशन मॉड्यूलेशन होता है, पल्स पोजीशन मॉड्यूलेशन होता है। ये मॉड्यूलेशन के टाइप्स है, पल्स मॉड्यूलेशन के टाइप्स। लेकिन आपको बोलना है इनमें से कौन सा नहीं है टाइप ऑफ मॉड्यूलेशन, इनमें से कौन सा नहीं है टाइप ऑफ मॉड्यूलेशन बताइए। एएम भी नहीं है टाइप ऑफ मॉड्यूलेशन, एफएम भी नहीं है टाइप ऑफ मॉड्यूलेशन, पीएम भी नहीं है टाइप ऑफ मॉड्यूलेशन। तो हमें बोलना था इनमें से कौन नहीं है टाइप ऑफ मॉड्यूलेशन। ये सारे नहीं है type of pulse modulation, sorry ये सारे नहीं है टाइप ऑफ पल्स मॉड्यूलेशन, तो ऑल ऑफ the आएगा, मतलब सारे के सारे नहीं है टाइप ऑफ पल्स मॉड्यूलेशन। तो यहां पे ऑल ऑफ the above आपका सही आंसर है, क्योंकि आपको बताना ही था कौन नहीं है टाइप ऑफ पल्स मॉड्यूलेशन। तो ये तीनों नहीं है, ऑल ऑफ the above आपका सही जवाब है, क्योंकि तीनों नहीं है टाइप्स ऑफ पल्स मॉड्यूलेशन। ठीक है, क्योंकि पल्स मॉड्यूलेशन के टाइप्स ये है P W M, P M, P P M। चलिए, which of the following is the type of pulse modulation. अच्छा, अब बोल रहा है कौन सा है, नॉट नहीं लिखा है, अब लिखा है कि बताइए कौन सा है टाइप ऑफ पल्स मॉड्यूलेशन। आपको अब बताना है कौन है type of pulse modulation, not नहीं लिखा है। हाँ, पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन भी है एक type, pulse position modulation भी है एक टाइप, पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन भी है एक टाइप। तो इस टाइम आएगा ऑल ऑफ the above, तीनों के तीनों टाइप है पल्स मॉड्यूलेशन, तीनों के तीनों टाइप्स है पल्स मॉड्यूलेशन के। ठीक है, तो ऑल ऑफ the above आपका सही जवाब है। Next question, PAM stands for, ये जो पल्स मॉड्यूलेशन है इसके टाइप एक है pulse amplitude modulation, stands for pulse amplified modulation नहीं है, फेज एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन नहीं है, फेज एम्पलीफाइड मॉड्यूलेशन नहीं है, पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन है। पीएएम है पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, पीडब्ल्यूएम है पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन, पीपीएम है पल्स पोजीशन मॉड्यूलेशन। फिर से सुनना, PPM pulse position modulation, PWM pulse width modulation और पीएएम है pulse amplitude modulation. Next question पे चलते हैं। Example of continuous wave modulation is, देखो मैंने आपको बताया कंटिन्यूअस वेव मॉड्यूलेशन में टाइप्स हैं। कंटिन्यूअस वेव जो है या एनालॉग वेव मॉड्यूलेशन जो है उसमें कौन कौन से टाइप्स है, उनमें एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन एक टाइप है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन एक टाइप है, फेज मॉड्यूलेशन एक टाइप है। ये मैंने आपको बताया, ये तीनों है कंटिन्यूअस वेव मॉड्यूलेशन के टाइप्स। तो अब आपको बताना है कौन सा है टाइप या एग्जाम्पल। तो ये तीनों है ए एम, एफ एम और P M, amplitude modulation, frequency modulation और फेज मॉड्यूलेशन। फेज मॉड्यूलेशन, ये तीनों है टाइप्स ऑफ या examples of continuous wave modulation. तो आपका आंसर है ऑल ऑफ the above आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Modulation refers to a low frequency signal controlling the dash. अब सुनो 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 सुनो, मॉड्यूलेशन क्या है इसको अच्छे से समझ लेना। सवाल अगर ऐसा आएगा आपको, मॉड्यूलेशन क्या है, ठीक है, refers to low frequency signal जो है या मैसेज सिग्नल या बेसबैंड सिग्नल या लो फ्रीक्वेंसी इंफॉर्मेशन सिग्नल, ठीक है, वो कंट्रोल कर रही है किसको बताइए। क्या वो कंट्रोल कर रही है एम्पलीट्यूड कैरियर को? क्या मतलब एम्पलीट्यूड कैरियर में चेंजेस आते हैं? क्या वो कंट्रोल करते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ the carrier, मतलब कैरियर के फ्रीक्वेंसी में क्या चेंजेस आ सकते हैं मॉड्यूलेशन में, या फेज में, कैरियर के फेज में चेंजेस आ सकते हैं मॉड्यूलेशन में, as per according to low frequency signal या बेसबैंड सिग्नल या मॉड्यूलेटिंग सिग्नल, लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को आईएनजी मॉड्यूलेटिंग सिग्नल, ठीक है। अब सवाल है आपको बताइए मॉड्यूलेशन क्या है। लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल जो है वो कंट्रोल कर रहा है क्या एम्पलीट्यूड को कैरियर के, क्या फ्रीक्वेंसी कैरियर के, या फेज कैरियर के, या may be any of the above.
या कोई इनमें से, कोई भी इनमें से मॉड्यूलेशन में या तो एम्पलीट्यूड कैरियर का चेंज होगा, या तो फ्रीक्वेंसी कैरियर का चेंज होगा, या तो फेज कैरियर का चेंज होगा, एनी ऑफ the above आएगा। तो इसका आंसर है any of the above modulation. हाँ, अगर कैरियर के एम्पलीट्यूड में चेंज आ रहा है उसको मॉड्यूलेशन का एक टाइप है, उसको बोलते हैं एएम एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। फ्रीक्वेंसी में चेंज आ रहा है कैरियर के, उसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। फेज में चेंज आ रहा है कैरियर के, उसको बोलेंगे फेज मॉड्यूलेशन। तो मॉड्यूलेशन में may be any of the above, कोई भी इन इनमें से, कोई भी इनमें से लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल जो है वो कंट्रोल कर रही है या तो एम्पलीट्यूड को या फ्रीक्वेंसी को या फेज को of the carrier, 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 carrier. ठीक है, ओके। नेक्स्ट, ऐसे क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना, ज्यादा नहीं सोचना। चलो, when the modulating signal controls the frequency. अच्छा, जब मॉड्यूलेटिंग सिग्नल या लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल या बेसबैंड सिग्नल कंट्रोल कर रहा है फ्रीक्वेंसी ऑफ द कैरियर के, जब सिर्फ कैरियर में ही चेंजेस आते हैं, सॉरी फ्रीक्वेंसी में ही चेंजेस आते हैं कैरियर के, तब कौन सा मॉड्यूलेशन होता है? जब फ्रीक्वेंसी में चेंज आएगा तो उसको बोलते हैं कि फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। कैरियर के फ्रीक्वेंसी में चेंज आया तो आंसर है सिंपल सा फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, इजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following is a continuous wave in analog modulation? Analog modulation में कंटिन्यूअस वेव कौन है? देखो कंटिन्यूअस क्या लिखा है, which of the following is a continuous wave और एनालॉग मॉड्यूलेशन। चलो ठीक है, कंटिन्यूअस वेव या एनालॉग मॉड्यूलेशन कौन सा है इनमें आपको बता रहे हैं कंटिन्यूअस मॉड्यूलेशन कौन सा है, किसका टाइप है। चलिए, पल्स कोड मॉड्यूलेशन नहीं आएगा, डिजिटल मॉड्यूलेशन नहीं आएगा, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन है कंटिन्यूअस वेव मॉड्यूलेशन, ये मैंने आपको पढ़ा है। कंटिन्यूअस के तीन है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन और पल्स मॉड्यूलेशन। ये कंटिन्यूअस वेव या एनालॉग मॉड्यूलेशन में आते हैं। ये कंटिन्यूअस वेव मॉड्यूलेशन है या एनालॉग मॉड्यूलेशन है, तो एएम आपका सही जवाब है। हालांकि ये पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन ये तो डिजिटल मॉड्यूलेशन टेक्निक है या, या पल्स, पल्स मॉड्यूलेशन टेक्निक है। चलिए, और एक सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, what is a carrier signal? बताइए कैरियर सिग्नल क्या है? कैरियर सिग्नल में क्या है? It has information, इसमें इंफॉर्मेशन है। बताओ मुझे कैरियर में इंफॉर्मेशन होता है क्या? नहीं, कैरियर में इंफॉर्मेशन नहीं होता है, तो ये नहीं आएगा। It does not have information, हाँ कैरियर में इंफॉर्मेशन नहीं होता है तो बी ही आएगा। लेकिन बच्चों आपको मैं बोलना चाहता हूं पूरा क्वेश्चन पढ़ा करो, सी भी देखो, कहीं सी भी तो नहीं है क्या? कैरियर में it has amplitude, carrier signal में एम्पलीट्यूड होता है क्या? हाँ होता है। अगर कैरियर सिग्नल है हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल, लेकिन उसमें एम्पलीट्यूड भी है, फ्रीक्वेंसी भी है और फेज भी होता है, तीनों होते हैं उसमें। It has amplitude, it has phase, it has frequency. जब आप आगे फेज मॉड्यूलेशन भी पढ़ेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कैसे फेज है। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में आपने देखा कैरियर का होता है, है ना। चलो, तो कहने का मतलब यहां पे शॉर्ट में यह है, बी भी आएगा, सी भी आएगा। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का what is a carrier signal का आंसर है both B and C. B का मतलब इसमें इंफॉर्मेशन नहीं होती है, लेकिन हाँ एम्पलीट्यूड, फेज और फ्रीक्वेंसी होता है कैरियर सिग्नल का। ठीक है, ओके, इतना कवर है। तो उसके अलावा और एक क्वेश्चन है। ओके, <clears throat> क्वेश्चन क्या है? In amplitude modulation, amplitude modulation में amplitude of dash signal is varied with respect to डैश सिग्नल। बताओ मुझे। एम्पलीट्यूड ऑफ, हमेशा मैंने बोला कैरियर सिग्नल का ही चेंज आता है, कैरियर सिग्नल में ही चेंज आता है, कैरियर सिग्नल में ही चेंज आता है, कैरियर सिग्नल में ही चेंज आता है। तो amplitude of carrier signal is varied with respect to या in accordance with modulating, modulating I N G लिखूंगा, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल। और यही दो मिलके बनाते हैं मॉड्यूलेटेड, मॉड्यूलेटेड, मॉड्यूलेटेड सिग्नल, ठीक है, ओके। लेकिन सवाल है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में एम्पलीट्यूड कैरियर सिग्नल का चेंज किया जाता है या वेरी किया जाता है with respect to modulating signal. तो पहले कैरियर आएगा फिर मॉड्यूलेटेड नहीं आएगा, ये नहीं है, सॉरी, क्योंकि मॉड्यूलेटिंग और कैरियर मिला के बनाता है मॉड्यूलेटेड, मॉड्यूलेटेड तो लास्ट में बनता है। तो यहां पे आंसर आपका कैरियर और मॉड्यूलेटिंग होना चाहिए। कोई ऑप्शन है क्या? कहीं नहीं है क्या? लिखो, हाँ ये है ना, कैरियर और मॉड्यूलेटिंग, ये आपका सही जवाब है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका डी है। फिर से समझाता हूं, जल्दी सुनो। एम्पलीट्यूड कैरियर सिग्नल का चेंज होता है with respect to modulating signal, ये मैंने आपको बहुत बार पढ़ाया हुआ है। तो डी है इसका सही जवाब। तो ये क्वेश्चन भी खत्म हो जाता है। ये थे लेक्चर नंबर टू के बेस पे टॉप क्वेश्चंस जो आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, और आपकी पूरी लेक्चर सीरीज आ जाएगी एप्लीकेशन पे। कल शाम को आपको नेक्स्ट और ब्यूटीफुल और बेस्ट लेक्चर आपको, आ, एप्लीकेशन में आने वाला है। हालांकि MCQ series फिलहाल हम देखेंगे यूट्यूब पे ही चलाएंगे कि बाद में सिर्फ एप्लीकेशन पे चलाएंगे। फिलहाल के लिए आपका MCQ series का लेक्चर नंबर थ्री भी आएगा कल। लेक्चर नंबर थ्री तो अभी आएगा, आपकी MCQ series का लेक्चर नंबर थ्री आज ही आएगा, लेकिन कल आपका वो, वो जो लेक्चर सीरीज चल रही है वो आपकी एप्लीकेशन पे आ जाएगी। लेकिन हाँ, MCQ series आपकी शायद यूट्यूब पे भी थोड़ा सा चल जाए। फिलहाल आपको बताऊं पूरा कोर्स जहां पे कंप्लीट आप, आ, चीज़ें पाने के लिए आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं, या मैसेज में अगर कोई जवाब नहीं देता है तब बच्चों लिंक पे जाओ, नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पे जाके बैच में ज्वाइन हो जाओ। वो लिंक में जाके आप अपनी मर्जी के बैच में ज्वाइन हो सकते हैं बच्चों, ठीक है। अब यहां पे और एक बात बताना चाहता हूं कि टेंशन मत लो, आपका ये पूरा सिलेबस हम 20 टू 25 डेज, आप 25 डेज लगा के लो, पूरा कवर कर लेंगे और साथ में आपके हम टेस्ट भी लेंगे। कोशिश करेंगे हम 20 दिन के बाद आपका टेस्ट सीरीज स्टार्ट करने का, कोशिश करेंगे हम 20 डेज के बाद आपका टेस्ट सीरीज स्टार्ट करने का। आपको टेंशन नहीं लेना है। मिलते हैं अभी कुछ ही टाइम बाद, आपका लेक्चर नंबर थ्री भी आएगा इस MCQ series का, और कल बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर आपका एप्लीकेशन पे आने वाला है कल शाम को, और बने रहिए। और हाँ, ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए। Okay, tata, bye bye.